Hello viewers, welcome to my channel mom's cooking Kala. एक न्यू रेसिपी के साथ में फिर आ गई हूँ मैं। डिफरेंट रेसिपी लेकर आई हूँ अब की बार। अब आज हम बनाएंगे देसी चिकन रेसिपी, देसी मुर्गा बनाएंगे। ये होममेड मुर्गा है, घर का पाला हुआ। इसकी रेसिपी बना रही हूँ मैं। अच्छे से हमने वॉश कर लिया है उसे, वॉश करके, और ये लिए हैं हमने छः से सात मीडियम प्याज जिन्हें कट कर लिया है। अब हम इसमें लगाएंगे Salt, थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। ये जल्दी से देसी मुर्गा जल्दी नहीं गलता है, इसमें टाइम लगता है। आप नॉर्मल चिकन जो लेकर आते हैं वो स्टीम में भी हो जाता है, बट ये नहीं होता। इसमें आपको काफ़ी विसल लगानी पड़ती हैं, सीटियाँ लगानी पड़ती हैं कुकर में। तो इसमें Salt मैंने ऐड मिक्स कर लिया अच्छे से। और ये मैंने Desi Ghee लिया है इसके अंदर, दो चम्मच Desi Ghee लिया है, बड़े दो चम्मच। आप चाहें तो रिफाइंड में बना सकते हैं या जिसमें भी आपको अच्छा लगे आप उसमें बना सकते हैं, बट मैंने Desi Ghee लिया है ताकि इसका टेस्ट दुगना हो जाए। और उसमें मैंने अपनी प्याज डाल दी थी। अच्छे से प्याज को सौटे कर रही हूँ। ये लहसुन अदरक का पेस्ट करा है, बनाया है मैंने। ये बनाया है काजू का पेस्ट, सात से आठ काजू लिए हैं, इसका पेस्ट रेडी कर लिया है। ये डिफरेंट स्टाइल में बना रही हूँ मैं, क्विकली वाली रेसिपी। और ये एक बर्तन की रेसिपी है, इसमें मैं और बर्तन गंदे नहीं करूँगी, सिर्फ एक इस कुकर में ही मैं पूरा अपना चिकन रेडी करूँगी। तो मैंने प्याज निकाल लिया। प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना, क्रिस्पी नहीं करना, हल्का सा थोड़ा सौटे करके तब निकाल लेना है। आपको मैंने दिखा दिया है किस तरीके से निकालना है। और अब मैंने इसमें डाल दिया अपने मखाने। मखानों को कर रही हूँ मैं थोड़ा सौटे घी में। मखाने निकाल लूँगी साइड में प्लेट में और इसी में ऐड कर दूँगी मैं। अगर आपको घी कम लगता है तो आप थोड़ा घी और ऐड कर दीजिएगा। इसमें मैंने ऐड कर दिया अपना चिकन, Salt मिलाया हुआ जो लगाया हुआ था, Salt लगा के हमने रखा हुआ था देसी चिकन, वो इसमें ऐड कर दिया है और उसे कर रहे हैं सौटे अच्छे से। और देखिए प्याज इस तरीके से रखनी है। और अब मैंने ये डाल दिया जार में, मिक्सी जार में इसका पेस्ट रेडी कर लिया है। चिकन मेरा हो रहा है इधर, साथ के साथ मैं अपना पेस्ट भी रेडी कर रही हूँ। तो चिकन मैं निकाल रही हूँ। इस तरीके से ब्राउन हो जाना चाहिए चिकन, अच्छे से ब्राउन करके चिकन को निकाल लेंगे साइड में।
अब इसमें ऐड, ये चिकन लीवर है, इसे अच्छे से मैं सौटे कर रही हूँ देसी घी में। आप इसे चाहें तो अपनी सब्ज़ी में डाल सकते हैं, बट मैं सौटे करके हल्का सा Salt लगा के बच्चों को दे देती हूँ। या आप खुद भी खा के देखिएगा, बहुत टेस्टी होता है, बहुत यम्मी वाला। तो अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप उन्हें दे दीजिएगा, बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं ये। और अब इसमें मैंने अपना बचा हुआ चिकन डाल दिया है। ये मैंने अपना पूरा पेस्ट एक जगह निकाल लिया है, प्याज, लहसुन, अदरक पेस्ट एक जगह कर लिया है। और इसमें मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर। धनिया पाउडर मैंने ढाई चम्मच डाला है। डेढ़ चम्मच मिर्च पाउडर। अगर आप स्पाइसी खाते हैं तो मिर्च और यूज़ कर सकते हैं, बट मैं इसमें दखनी मिर्च भी ऐड करूँगी तो इसलिए मैंने डेढ़ चम्मच मिर्च पाउडर लिया है। और आधा चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर। बाकी का चिकन भी मेरा सौटे हो गया है, ब्राउन हो गया है, इसे निकाल लूँगी मैं साइड में। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा। बेल आइकन दबाने से आपको मेरी सारी इम्पोर्टेंस वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा, जिन्हें आप टाइम से देख पाएंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो अब मैंने अपना चिकन निकाल लिया था, इसी कुकर के अंदर मैंने डाल दिए हैं अपने खड़े गरम मसाले। गरम मसाला ऐड कर दिया है मैंने इसमें सारे। गरम मसाले में मैंने काली मिर्च, लौंग, इलायची, दोनों दालचीनियाँ, काली और सफ़ेद दोनों ली थी। अच्छे से मिक्स कर लिया और उसमें मैंने मसाले में एक चम्मच दखनी मिर्च पाउडर ऐड करा है। अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, मसाले को भून रही हूँ। अच्छे से सौटे करेंगे मसाले को। और इसमें मैंने ऐड कर दिया है एक कटोरी दही। अच्छे से मिक्स करूँगी इसे। और अब अच्छे से मसाले को सौटे करना है ताकि इसमें कच्चापन ना आए और ये अच्छे से सौटे हो जाए। काफ़ी देर तक सौटे करने के बाद मैंने इसमें ऐड करा है Coconut powder. दो चम्मच Coconut powder ऐड करा है इसमें मैंने, इसमें थोड़ी थिकनेस देने के लिए। अगर आपके पास Coconut powder नहीं है तो आप कोकोनट को थोड़ा सा ड्राई कोकोनट को पीस लीजिएगा, कट करके मिक्सी में Coconut powder रेडी हो जाएगा। और अब मैंने इसमें चिकन ऐड कर दिया अपना, अच्छे से सौटे कर रही हूँ इसे भी थोड़ा सा पानी ऐड करके।
और आपको ये रेसिपी कैसी लगी please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो please like and share ज़रूर कीजिएगा। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है पानी। अब इसकी लगाऊंगी मैं सीटी, इसे बंद करके इसकी सीटी लगाऊंगी। इसमें तीन से चार सीटी लगानी है, फिर चेक करना है, अगर गल गया तो ठीक है, अदरवाइज़ इसमें और सीटी लगा लेंगे। आप प्लीज़ चेक कर लीजिएगा बीच में, क्योंकि काफ़ी हार्ड होता है, जल्दी से नहीं गलता। तो मेरी सीटी लग गई है चार से पाँच। अब मैं इसमें इसे खोल के देख रही हूँ, ओपन करके चेक करूँगी। तो देखिए मेरा चिकन बन के रेडी हो चुका है और ये गल भी चुका है। मेरा चिकन रेडी है। इसमें मैंने ऐड कर दिया है कोरिएंडर और अपने मखाने जो मैंने सौटे करके रखे थे। मखानों को बीच में से कट कर लेना है, दो पीस में कर लेना है इन्हें। अब इसे कर लूँगी मैं सर्व। तो फाइनली मेरी रेसिपी बन के रेडी है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसी लगी। सो फाइनली मेरी रेसिपी का फाइनल लुक। अब फिर मिलती हूँ आपको न्यू रेसिपी।